अगर आप 10 दिन पहले 15 दिन पहले भी जागे, अभी तो हमारे पास 20 से 25 दिन हैं CTET एग्जाम के लिए, तो भी आप कैसे इसको क्रैक कर पाएं और ना सिर्फ क्रैक कर पाएं, एक अच्छा स्कोर एटलीस्ट 120 प्लस हम लेकर के चलते हैं कि एक 120 प्लस मतलब वेरी नाइस स्कोर या बहुत ही बढ़िया स्कोर है। अब पिछले इतने सालों में अगर हम बात करें तो क्या बस दो ही चीजें हैं जो आपके CTET के एग्जाम में सबसे ज्यादा जरूरी होती हैं, एक सिलेबस, दूसरा प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चंस। दो हफ्ते मान लीजिए आपके पास हैं, एक्स्ट्रा हैं तो आप अपने हिसाब से तैयारी कर ही रहे होंगे, लेकिन मान, हम मान के चलते हैं हमारे पास 15 डेज है और हमको स्कोर करने हैं कितने, 120 प्लस एटलीस्ट, ठीक। तो उस केस में फर्स्ट वीक हमारे सामने है, फर्स्ट वीक और सेकेंड वीक, यानी पहले सात दिन और दूसरे सात दिन। बात ठीक है या नहीं है? इतनी बात क्लियर है। अब ये बफरिंग पता नहीं क्यों हो रही है भाई। तो अगर हम बात करते हैं फर्स्ट वीक की, यानी ये शुरुआत के सात दिन और लास्ट के सात दिन इंपॉर्टेंट है। ये क्या रहने वाली है स्ट्रेटेजी, इस पे पूरा चर्चा करेंगे, किन चीजों से बचना है और कैसे आप टाइम सेव कर सकते हैं। पढ़ा नहीं जा रहा तो वीडियो देख लो, वीडियो नहीं देखी जा रही तो नोट्स पढ़ लो, सारी चीजें हैं जिन पे हम चर्चा करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करते हैं CTET की, भाई जिस चीज के लिए जा रहे हैं उसका पता तो हो कि क्या तरीका है, पूछा क्या जाता है, पैटर्न क्या है, है ना। तो CTET की अगर हम बात कर रहे हैं तो हमें पता है कि जो CTET एग्जाम है आपका वो है कितना, 150 मार्क्स का। ये तीन महत्वपूर्ण बातें हैं CTET के बारे में। इस बार एक चेंज है, उस चेंज को हम कहेंगे कि भाई ऑनलाइन ना होकर के पेपर जो है अब ऑफलाइन हो गया है, ठीक। तो ढाई घंटे का पेपर है सेम, यानी डेढ़ सौ मिनट फॉर डेढ़ सौ क्वेश्चन, जितने क्वेश्चन उतनी मिनट। लेकिन इसमें एक कैच हो जाता है कि आपको ओएमआर भी फिल करनी है, एक मिनट भी एक क्वेश्चन के लिए आपके पास होता नहीं है, लेकिन ये फिर भी सफिशिएंट टाइम है, क्योंकि इसके अलावा आप कोई भी एग्जाम देने जाएंगे इससे कम ही टाइम मिलेगा, ज्यादा नहीं मिलता। तो आपको ओएमआर भी भरनी है। डेढ़ सौ नंबर का पेपर है जिसमें पांच सब्जेक्ट हैं पेपर वन के लिए और चार सब्जेक्ट हैं पेपर टू के लिए, जिसमें से तीन सब्जेक्ट दोनों में कॉमन है, उस पर हम अभी आएंगे, ठीक है बात। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, ये हुआ पहला पॉइंट। हमें पता तो हम जो युद्ध लड़ने जा रहे हैं उसको क्या, उसमें पूछा क्या जा रहा है या उसकी डिमांड क्या है, ठीक। सेकंड पॉइंट क्या है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पे, है ना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी ये हमारे लिए खुशी की बात है। दूसरा, कंपटीशन नहीं है किसी से, है ना। हम इसमें बहुत दुखी रहते हैं ना आधी चीजों में, भाई बहुत कंपटीशन है, बहुत कंपटीशन है, लोग पढ़ रहे होंगे, ये हो रहा होगा। ये मैं पॉजिटिव बातें आपको बता रही हूँ ताकि आपको पता हो कि तीन चार चीजें अभी भी हैं जो आपके ही पक्ष में है, जो इंपॉर्टेंट हैं जानना, जिससे कॉन्फिडेंस आपका बिल्डअप रहे कि भाई हाँ कोई आफत नहीं आ रही, ठीक है, हो जाएगा, काम बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ऐसी नहीं है, ठीक। तो कंपटीशन किसी से आपका नहीं है, खुद से है सिर्फ। क्यों? क्योंकि आपको लाने हैं इन डेढ़ सौ नंबर में से, जिसमें नेगेटिव मार्किंग है नहीं, गलत हुआ तो हुआ, नंबर कटेगा नहीं एटलीस्ट। कितने, 90 मार्क्स फॉर जनरल और 82 मार्क्स आपका किसी भी, अगर आप S C, O B C, S T किसी भी कैटेगरी से अगर आप हैं, ठीक है ना, तो आप क्वालिफाइड माने जाएंगे, आपका सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा, टेंशन खत्म हो गई। दोबारा जिंदगी में पेपर देना नहीं है, क्योंकि एक बार दे दिया बात खत्म, मन करे तो दे देना, वो आपकी इच्छा है, स्कोर बढ़े कम हो उससे फर्क नहीं पड़ता। तीसरी चीज है पेपर क्या है, ऑफलाइन। तो वो जो शिफ्ट का झंझट था कि इतनी शिफ्ट है, पंद्रह शिफ्ट, पच्चीस शिफ्ट में पेपर होगा, और हर शिफ्ट में कुछ ना कुछ बदलाव, किसी में evs अजीब सा मिल गया, किसी में कुछ हो गया, वो वाला सीन यहाँ पे नहीं बचा। क्यों? क्योंकि जो भी होना होगा एक ही शिफ्ट में हो जाएगा, तो या तो पेपर तमीज में आ जाएगा एक ही शिफ्ट में, है ना, या फिर मुश्किल होगा तो सभी के लिए मुश्किल है वो। फिर only one shift, single shift में पेपर होगा आपका। मतलब शिफ्ट का बोले तो जैसे पेपर वन है तो वो सभी के लिए एक जैसा है, ऐसा नहीं पेपर वन की कई सारी शिफ्ट्स होने वाली हैं, या पेपर टू है तो दो ही शिफ्ट हैं टोटल मिलाकर के, यानी एक ही दिन में पेपर हो जाएगा। और उसमें भी अगर हम देखें तो जो सेट्स हैं वो थोड़े बहुत अलग होते हैं, उसमें बस क्वेश्चन आगे पीछे होते हैं जनरली जो हम देखते हैं, ऐसा नहीं होता कि क्वेश्चंस अलग आ गए किसी सेट में बहुत ज्यादा, वही डिफिकल्टी लेवल सभी के लिए सेम रहेगा। तो ये तीन मुख्य बातें हैं कि हमें टेंशन नहीं है, हमारे पास इनफ टाइम है, बस थोड़ी सी ओएमआर की प्रैक्टिस करके जानी है। अब इसमें एक चीज को लेकर सतर्क रहना है कि भाई ओएमआर भी भरनी है, दूसरा डेढ़ सौ मिनट यानी ढाई घंटा डेढ़ सौ क्वेश्चन के लिए लगता ज्यादा है, लेकिन इसमें पैसेज हैं चार पैसेज सॉल्व करने के लिए, तो जो प्रैक्टिस नहीं करके जाएगा उसके लिए समस्या बन जाएगी, क्योंकि पैसेज सॉल्व करने में टाइम लगता है, ठीक है ना। नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो उस चीज की टेंशन नहीं है, छोड़ के तो एक क्वेश्चन आना ही नहीं होता, ऑफलाइन एग्जाम है, एक ही शिफ्ट में काम बन जाएगा। अब आते हैं स्ट्रेटेजी, क्या रखें, क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, ठीक। तो लास्ट फिफ्टीन डेज अगर हम मान के चल रहे हैं, आराम से पेपर क्लियर होता है, CTET ऐसा एग्जाम नहीं है कि आप पंद्रह दिन में भी क्लियर ना कर पाए, है ना। तो फर्स्ट वीक में क्या रहना चाहिए, सिंपल जो प्लान है वो हम देख सकते हैं कि पहले हफ्ते में जब आपने मान लीजिए आज से पढ़ना शुरू कर रहे हैं आप, तो सिलेबस आपके हाथ में है। लास्ट में मैं दो और चीजों पे चर्चा करूंगी, एक तो ऑफलाइन क्लास आपकी फ्री और दूसरा मैराथन क्लास, वो दोनों ही अनाउंस आज कर देंगे। तो सिलेबस की अगर मैं बात करूं, सिलेबस या कंटेंट कह लीजिए कि सामग्री पढ़नी क्या है पेपर के लिए, भाई कुछ तो आता होगा ना पेपर में, तो सिलेबस एकदम सेम है, सालों साल से सेम है, 2011 के बाद एक बार ही बदला है ठीक से, उसके अलावा बदला ही नहीं है। तो सिलेबस या कंटेंट पढ़ना है। अब वो सिलेबस कहाँ से पढ़ना है उसके दो तरीके हैं। सिंपल, या तो आप सिलेबस को पढ़ के एक एक पॉइंट अलग अलग किताबों से ढूंढते फिरें, या फिर सिंपल तरीका है मास्टर क्लास या जो मैराथन क्लास है 2022 वाली, अगर आप चैनल पे जाते हैं यहीं let's learn पे, आपकी 11 क्लासेस हैं, वो 11 क्लासेस अगर आपने देख ली तो ये 15 दिन के हिसाब से आपने बहुत कर लिया। उन 11 क्लासेस को बैठ करके शुरू के एक हफ्ते में देखें, और साथ में पीडीएफ नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे, फ्री हैं वो नोट्स, एक रुपया किसी को नहीं देना आपको, टेलीग्राम में उठाने हैं वो नोट्स, और वो बनाए ही इसलिए गए कि एंड मोमेंट पे आप कम समय में उनको अच्छे से पढ़ लें, मल्टीपल रिवीजन कर लें। ये वाला सेक्शन आपका एक हफ्ते में काम बन जाएगा कि आप सिलेबस कवर कर लेंगे। पर पहले वीक में हमें क्या करना है, सिलेबस या कंटेंट को खत्म करना है, किससे, जो मास्टर क्लास या मैराथन क्लासेस हैं, प्लस साथ में जो पीडीएफ नोट्स फ्री मिल रहे हैं उससे। ये हो गया पहले हफ्ते का काम, आराम से हो जाएगा एक हफ्ते में, कोई टेंशन नहीं, कुछ और सोचना ही नहीं है, बस इतना ही कर लेना है, ये दोनों काम कर लेने हैं, ठीक है। इसके अलावा सेकेंड वीक, दूसरा हफ्ता शुरू होता है, जो सेकेंड वीक है उसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कहां से, CTET की वेबसाइट से उठा लेंगे। अगर आप बैचेस वगैरह में हैं करियर will pay तो ऑलरेडी आपको मिले हुए हैं, मॉक टेस्ट भी मिले हुए हैं, ठीक। ओएमआर साथ में, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके बहुत महत्वपूर्ण है, यही रिपीटेडली पूछे जाते हैं क्योंकि सिलेबस सेम है।
ओएमआर की अगर हम बात करें, ओएमआर आप सिर्फ CTET वाली ही उठाएंगे, ऐसे नहीं कोई भी एसएससी की ओएमआर भरने में लगे हुए हैं, पता चला वहां पे 200 क्वेश्चन आते हैं या 100 क्वेश्चन आते हैं, यहाँ हम 150 क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही नहीं कर पा रहे, वहां छोटे गोले आते हैं, यहाँ थोड़े से बड़े होते हैं। तो आपको CTET वाली ही ओएमआर प्रैक्टिस करनी है जो मैंने आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर की हुई है। प्लस साथ में तीसरी चीज है रिवीजन, है ना। तो हमें क्या करना है, तीन चीजें करनी है अगले हफ्ते में, यानी जो सेकेंड वीक है, अगर हमारे पास 15 दिन होंगे तो हम ये करेंगे, ठीक। तो पहले हफ्ते में हमने क्या किया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्लस, मतलब सेकंड वीक में प्लस ओएमआर। अब ये प्रीवियस ईयर का ही कोई सेट आप ओएमआर में भर के देख सकते हैं, अलग से एक बुक खरीद के जरूरी नहीं है। अगर आपके पास समय की कमी है तो आप प्रीवियस ईयर से ज्यादा महत्वपूर्ण कोई भी मॉक टेस्ट नहीं हो सकता, ये लिख लीजिए कहीं। प्लस रिवीजन, अब ये रिवीजन ऐसी चीज है जो लोग पिछले 3 महीने से तैयारी कर रहे हैं वो भी कम करते हैं कई बार, और जो सिलेबस खत्म कर लेता है एक बार उसको लगता है मुझे सब आ गया। मल्टीपल रिवीजन ही खेल बदलते हैं कि आपके नंबर 130 आ रहे हैं कि 140 आ रहे हैं। LetsLEARN एकमात्र ऐसा चैनल है, अगर आप यूट्यूब पे उठा के देखेंगे, जहां 143, 141, 140 स्कोर, इतने बड़े-बड़े स्कोर आपके हर साल आते ही हैं, है ना। तो वो जितने भी जो वो उस लेवल के टॉपर्स अगर हम कह लें कि जो इतना स्कोर कर पा रहे हैं, वो इतनी बार रिवीजन कर चुके होते हैं चीजों का जिसकी हद नहीं है। इवन डीट प्लस भी तक हर एग्जाम में यही बात लागू होती है। तो आपने कंटेंट तो पढ़ लिया, रिवाइज कितना किया, क्योंकि वो छोटी छोटी सी दिक्कत जो आपने पढ़ के आपको लगा रही है तो मेरे को पता है, अच्छा गोलकोंडा फोर्ट ये तो पढ़ लिया, पेपर में आता है कंफ्यूज हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि ऑप्शन चेंज करके आ गया, मल्टीपल ऑप्शन के साथ आ गया, असर्शन रीजनिंग वाला क्वेश्चन आ गया, बोथ ए एंड बी आ गया, तो उसमें हम घूम जाते हैं। तो ये तीनों ऐसी चीजें हैं जो हमें करनी ही है। प्रीवियस ईयर ओएमआर के साथ प्रैक्टिस इसकी प्रीवियस ईयर की, और रिवीजन, मल्टीपल रिवीजन जो हमने शुरुआत के वीक में यहां किया था, इसका मल्टीपल रिवीजन, इसको भूल नहीं जाना है। इसके बाद अगर मैं देखूं तो कुल मिला के निचोड़ क्या निकलता है, वो है एक तो सिलेबस यानी कंटेंट, दूसरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। कोई मॉक टेस्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सामने नहीं टिक सकता जिस स्टैंडर्ड के बनते हैं। CTET की वेबसाइट पे जाइए, इस बार के ऑनलाइन पेपर उन्होंने अपलोड कर दिए हैं विद आंसर की। मैं करा रही हूं आपको, लेकिन आप खुद भी साथ में कोई भी साइट उठाइए और उसको एक मॉक टेस्ट की तरह ओएमआर के साथ में भरना शुरू कर दीजिए, ठीक है।